जाने नमस्कार साथःओं। आज हम लोग पढ़ेंगे प्रेमिय संख्या यानिकी राशनल नंबर्स देबारें। अभी तक आप 4 प्रकार की संख्याइं पढ़ चुके हैं। जिनने सबसे पहले आती है प्राकृतिक संख्या। प्राकृतिक संख्या जानि की नैच्रल नम्बर्स और सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या होती है एक और यह एक से शुरू होती है और इसका अंत नहीं होता और यह बढ़ती जाती है इसी प्रकार इसके बाद आते हैं पूरन संख्या यानि की होल नम्बर्स इसमें सबसे चो बाद तीसरे प्रकार की संख्या आती है पूर्णांग यानि की इंटीजर्स इसमें रिनात्मक संख्या भी आती है शुनिया भी आता है और धनात्मक संख्याई भी आती है और इन सब के बाद आती है प्रीमेर संख्या अब हम जानेंगे कि प्रीमेर संख्या क्या होती है इसम मैं आपको एक उधारन देती हूं मान लीजिए आपके पास 500 रुपए थे और आपको बोला गया कि आपको इन 500 रुपए को तीन बच्चों में बाटना है तो आप कैसे बाटो गए अब जैसे तीन के पास कितने हैं 500 तो एक को कितने दो गया 500 बटा तीन अब जब इस परकार क की संख्याएं हमारे सामने आती हैं तो हम इनको इनको ना हम प्राकृतिक में शामिल किये थे ना पूरणांक में और ना ही पूरण संख्या में तो इस प्रकार की संख्या को हम प्रीमियर में शामिल करते हैं आए आए अप जानते हैं प्रीमियर संख्याएं होती क्या है प्रिमियर का मतलब रैशनल होता है कि उत्पत्ति पद अनुपात रेशो से हुई है इसलिए ऐसी संख्या जिसे अनुपात के रूप में लिखा जा सकता है उससे प्रिमियर संख्या कहते हैं इस संख्या में P और Q दोनों पुरूणांख है तथा Q सुनने के बराबर नहीं हो स देखता है जैसे आपने तीन बटा चार बटा पांथ बटा चे यह जैसी अनेक भिन देखी हैं सभी भिन प्रिमयर संख्याएं होती हैं इसी परकाल 0.5, 2.3, 0.33 अतियादी दशाम लव संख्याएं भी प्रीमिय संख्याएं होती हैं क्यूंकि हम इनको नुपात के रूप में लिख सकते हैं जैसे 0.5 को आप लिख सकते हो 0.5 इसी को सुप पांट बटा दस होता है इसी प्रकार 2.3 और 0.3, 3 को भी आप लिख सकते हो चलिए अब मैं आप से एक सवाल पूछती हूँ क्या आप बता सकते हो कि हम 4, 5, 6 अतियादी पुरुनाग संख्याओं को प्रीमियर संख्याएं कह सकते हैं या नहीं सोचो इस बात को जरा इसका जवाब है हाँ कि जैसे कि आप सब जानते हो कि हम 4 बराबर 4 बटा एक लिख सकते हैं इसलिए सभी पुरुनाग संख्याओं परीमियर संख्याओं होती हैं अब परिभाशा से आप देख सकते हो कि 4 भी एक पुरुनाग है और एक भी एक पुरुनाग है इसलिए P बटा Q एक प्रीमियर संख्या है चार बटा एक एक प्रीमियर संख्या है इसलिए हम कह सकते हैं इसी प्रकार प्राक्रितिक और फूर्ण संख्याओं को भी प्रीमियर संख्या बोला जा सकता है जैसे अब यहाँ पे P बटा Q है पी को अंश कहते हैं और क्यों को हर कहते हैं उपर वाली संख्या को अंश कहते हैं और नीचे वाली संख्या को हर कहते हैं अब यहां देखिए जैसे यहां पे चार बटा तीन दिया गया है यहां पे चार भी धनात्मक है और तीन भी धनात्मक है अंश और हर दोनों हर धनात्मक है इसलिए इनका भाग भी धनात्मक होगा और इसी परकार इसमें अगर हम देखें इसमें क्या है यहाँ पे हमारा अंश रनात्मक है और हर धनात्मक है और इसलिए इनका भाग रनात्मक होगा अन्श और हर मेंसे अगर कोई भी एक रिनात्मक है और एक धनात्मक है तो इनका भाग हमेशा रिनात्मक होगा जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर अन्श हमारा धनात्मक है और हर रिनात्मक और इनका भाग रिनात्मक है और इसी परकार अगर एक और ले लो जहां पे हमारा चार बटा तीन अगर हमारा अंश भी लिनात्मक हो और हर भी लिनात्मक हो तो क्या होगा तो इनका भाग धनात्मक होगा चलिए अब आपने ये तो पढ़ लिया कि परिमिय संख्याएं होती क्या है और उनमें किस परकार की संख्याएं शामिल की जाती है और अब हम पढ़ेंगे संख्या रेखा जैसे कि आपने पीछे पढ़ा था कि संख्या रेखा पर पूरणांक संख्याओं को हम कैसे दिखाते हैं जैसे यहां पर हमारे पास है यह संख्या रिखा यहां पर हमने सभी पूर्ण आंकों को दिखाया है सभी को नहीं दिखाया तस तक दिखाया है और भी आगे होंगी पर हमने इतना ही दिखाया है यहां पर शूल्य है इसमें इतनी संख्याएं प्राक्रितिक संख्याएं हैं और यहां से लेके आगे तक पूरण संख्याएं हैं और इस यहां से लेके आगे तक सभी कौनसी हैं पूरुणांग और अब हम देखेंगे कि इस जैसे हमने संख्या रेखा पर पूरुनांग को दिखाया है ऐसे हम क्या हम प्रिमियर संख्या को दिखा सकते हैं चलिए अब हम देखते हैं कि संख्या रेखा पर प्रिमियर संख्या को हम कैसे दिखा सकते हैं जैसे हमने पीछे देखा था, कि शुन्य और दो के बीच में जैसे एक आता है, जैसे दो पुर्णांगों के बीच में एक पुर्णांग आता है, इसी परकार यहां पे हम देखेंगे कि शुन्य और एक के बीच में क्या आता है, तो इनके बीच में हम क्या इनके बीच में प् हैं कि अगर हम जीरो और एक के बीच में आधा मतलब एक बटा दो को हम लिख सकते हैं कैसे लिख सकते हैं एक बटा दो एक से छोटा है और शूनिया से बड़ा इस परकार हम सोच सकते हैं कि एक बटा दो जीरो और एक के बीच में आएगा इसलिए हमने यहाँ पे इसे यहाँ पे दिखाया है और इसी परकार यहाँ पे आप देख सकते हैं इन्होंने लिखा है जीरो बटा दो, जीरो बटा चार, जीरो बटा आट, ये सब प्रीमियर संख्या हैं, यहाँ पे हमारा अंच जीरो है और हर दो, और ये दोनों पुरणांख हैं, इसलिए ये भी एक प्रीमियर संख्या है, और छुन्य बटा दो, ये भी बराबर जीरो के 0, 0, 4 ये भी 0 के बराबर है इसी परकार 2 बटा 2 ये 1 के बराबर है 4 बटा 4 ये भी 1 के बराबर है 8 बटा 8 ये भी 1 के बराबर है अब हम देखते हैं कि 0 और 1 के बीच में कितनी प्रेमेस अंखियां आ सकती है अगर आप हर 2 ले रहे हैं और अंश कितने आएंगे उसमें, एक बर जिरो आसकता है, शुन्य आसकता है, एक बर एक आसकता है, और एक बर दो आसकता है, इस परकार के तीन प्रेमियर संख्याइं आसकती है, और इसी परकार शुन्य बटा दो और एक बटा दो, इन दोनों प्रेमियर संख्याओं में भी एक premier संख भाएगी, एक नुए बहुत सारी आसकती है, जैसे यहां पर हमने, अगर हमने मान लिजी हर चार ले लिए, चार ले लिए तो इसमें क्या क्या आएगा, शुने बटा चार, एक बटा चार, दो बटा चार, तीन बटा चार, चार बटा चार तक जाएगा, और यह is और यह कितनी है यह पांच है और यहां पर आप देख सकते हो कि 0 बटा 2 बलब 0 बटा 2 और एक बटा 2 में एक बटा 4 आ रहा है इसी परकार आप अगर हर 8 ले लेते हूँ आठ को आप अम इस परकार दिखाएंगे जैसे हाँ पर दिखाया गया है यह आठ बटा 8 तक जाएगा तो यहाँ पर कितनी है हमारे पास नौ तरीके की आगई और यहां पर हम जिरो शुने बटा दो और एक बटा दो में कितनी परकार की यह वली प्रेमियर संख्याएं लिख सकते हैं तीन परकार की आगई इसमें इसी परकार आप और भी लिख सकते हो अगर आप हर नौ ले लो 9 100 नौ तक जाएगा वो और प्रीमे र शंकky और इस परिकार हम देख सकते हैं दो पूरणांकों पीच में एक ही पूरणांक आज था और यहां पर आप देख सकते हो कि दो प्रीमे र संख्याओं में बहुत सी प्रीमे संख्याइं आसकती हैं। आर उनका कोई भी अंद होगा होगा। मंन के बीच में बताया है किilan दो संख्याओं के बीच में कितनी परिमियर संख्याओं आ सकती हैं यह मैं आपको पहले ही बता चुकी हूं असीमित संख्याओं हो सकती है और यह आप पहले ही देख चुके होगी कैसे हो सकती है इसलिए दो पूर्ण आंकों के बीच में पूरुनांकों की सीमित संख्याएं होती है अब ये देखें क्या लिखा है दो पूरुनांकों के बीच में पूरुनांकों की सीमित संख्याएं होती है सीमित मतलब फाइनाइट जैसे मैंने पीछे ही बताया है कि इन्हीं दो पूरुनांकों में जैसे पांच और साथ में छे आता है, एक पुर्णांग आता है, पांच और आठ में दो पुर्णांग आते हैं, ऐसे, इनकी संख्यां सीमित होती हैं, मतलब हम उनको काउंट कर सकते हैं, गिन सकते हैं, पर दो परीमिय संख्यां के बीच में असीमित परीमिय संख्यां होती है मतलब उनको आप नहीं गिन सकते हो वो बढ़ती ही जाएंगी बहुत जादा होती है किन्ही दो के बीच में इस परकार ये किन्ही दो प्रीमिय संख्याओं के बीच में असीमित प्रीमिय संख्याओं होती है सीमित का मतलब जिने आप गिन सकते हो और असीमित का मतलब जिने आप नहीं गिन सकते इसी के साथ हम आज का ही लिग्चा यही पे खत्म करते हैं देखने के लिए आपका बहुत भाहुत धन्यवार झाल झाल